So hey guys, welcome to the channel, we back और guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको just show करूँगा कि जो इस बार का community day है तो क्या आपके लिए वो best है भी या नहीं और हम इतना जो hype है Charmander के community day को लेकर तो वो इतना best है, क्यों है personally तो वो सब बाते भी मैं आपको clear करूँगा तो first of all तो जो इस वीडियो में मैं आपके लिए clear करूँगा वो होगा friends यहाँ पर Charmander का community day then हम यहाँ पर बात करेंगे Mega Charizard और Charizard के बारे में again हम बात करेंगे यहाँ पर new attack के बारे में जो Charizard का new attack है detail में उस पर बात करेंगे वो आपके लिए best है भी या नहीं और और भी कौन से move है जो और best हो सकते हैं आपके लिए and then उसके बात हम बात करेंगे यहाँ पर bonus की और सबसे best bonus क्या होगा आपके लिए इस event में तो वो भी मैं आपको just बता हूँगा then यहाँ पर आपके लिए best item क्या होगा अगर आपको कोई item buy करना है तो वो best item क्या होगा and then उसके बात हम यहाँ पर बात करेंगे community day ticket के बारे में जो 0.99 dollar में आप buy कर सकते हैं और उसके क्या benefit है और वो आपको buy करनी चाहिए या नहीं वो आपके लिए valuable है भी या नहीं उसके उपर बात करूँगा और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं आपको यह भी बताऊँगा कि आप कैसे यहाँ पर charmander का shando get कर सकते हैं it means यहाँ पर 100 IV shiny charmander भी कैसे कर सकते हैं वो भी without hack आप easy way में उसको get कर सकते हैं और यहाँ पर मैं बात करूँगा आपके लिए वो होंगी friends बहुत सारी tips होंगी मेरी तरफ से just best move क्या हो सकते आपके तरफ से इस community day में मेरी तरफ से best tip क्या हो सकती आपके लिए वो भी मैं आपके लिए just इस video में clear करूँगा I hope आपको यह video बहुत अच्छी लगे बहुत helpful लगे So let's start this video So alright guys firstly तो मैं आपको यहाँ पर यह बता दूँ कि इस video के end में आपके लिए और भी बहुत से special चीजे होंगी और एक special चीज मैं announce करूँगा वो वीडियो के end में आपको बता दूँगा I hope आपको वो बहुत अच्छी भी लगे and also यहाँ पर मैं बात करूँगा friends आपके लिए कि यहाँ पर किस जगे पर आपको community day play करना चाहिए और जो आपके favorite place होते हैं और आपके हमेशा demand होती है कि bro यहाँ पर जो मेरा favorite place है वहाँ पर community day कब start होगा वो timing बताओ तो just वो भी मैं timing आपको बता दूँगा कि इंडिया की time के इसाब से उस जगे पर इतनी बज़े community day start हो जाएगा तो वहाँ भी आप जाकर play कर सकते हैं अगर आपको वो timing जाननी है तो वीडियो ध्यान से बिल्कुल देखना और जो छोटी छोटी चीज़े मैं बताओंगा वो भी ध्यान से सुनना तो firstly तो बात करता हूँ यहाँ पर जो community day है चारमेंडर का वो start होगा यहाँ पर 17 October को 11 AM से 5 PM तक रहेगा आपके लिए और just यहाँ पर friends जो यह event है उसमें और भी बहुत सी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है तो वो मैं आगे आप ध्यान से सुनना तो firstly तो यहाँ पर आपको local time के हिसाब से 11 AM से 5 PM तो आप पकमुन गो में प्ले कर सकते हैं आपका चारमेंडर का community day और अगर other place पर जाना है तो वो भी मैं आपके आगे शो कर दूँगा and also यहाँ पर अब हम बात करते हैं bonus की तो bonus आपके लिए बहुत ज़्यादा special होगा मेरी तरफ से best bonus होगा वो होगा friends यहाँ पर 3 into catch status उसके अलावा भी आपके लिए increase spawn होगे आपके लिए wild में तो वो उसमें 3 hour incense हमें देखने को मिल जाता है community day पर and जो सबसे best यहाँ पर bonus है वो है friends यहाँ पर 3 into catch status अगर आप किसी भी Pokemon को catch करेंगा इस event में तो आपको 3 into catch status मिलीगी it means आप बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा status get कर सकते है और personally मुझे सबसे अच्छा bonus यही लगता है क्योंकि इस game में बहुत सी-सी चीज़े होती है जहाँ पर status की need होती है Pokemon को power up करने में जिस यहाँ पर trade करने में just new attack अगर आपको तो वहाँ भी status लगती है it means यहाँ पर status बहुत valuable होगी आपके लिए अब मैं बात करता हूँ friends यहाँ पर आपके लिए features क्या होंगे यान की main main बाती क्या होंगी और क्या बाते आपको ध्यान रखनी होगी तो मैं आपर बात कर रहता friends दो चीजों के उपर की आप कैसे यहाँ पर shundo get कर सकते हैं और कैसे आप यहाँ पर hundo get कर सकते हैं तो आपके लिए जो best होगा वो होगा friends यहाँ पर field research इसके अलावा भी बहुत से चीज़ें होती हैं जहांसे आप यहाँ पर shundo get कर सकते हैं डिस्कूर का यूज करकर पीजी शापके यहाँ पर feeds का यूज करकर लेकिन वो एक hacking लेकिन यह जो method से यह जो trick है उसका आप यूज करके आप easy way में यह फिर count without hack भी आप hundo और shundo get कर सकते हैं वो कैसे वो आपको आगे clear करता हूँ क्योंकि friends इस event में जब आप pocket stop को spin करेंगे तो वहाँ पर आपको just एक research मिलेगी या फिर count तो आपको filled research मिलेगी और उसे अगर आप complete करते हैं यहाँ पर और वो special research या फिर count तो field research बहुत ही normal सी होती catch 3 pokmons यहाँ पर make 3 get through और normal सी बात है वहाँ पर अगर जो भी Pokemon होगा वो Charmander ही होगा और Charmander को अगर आप get कर सकते हैं तो field research के through आप 100 iv pokmons get कर सकते हैं easy way में यहाँ पर आप उसका hundo भी get कर सकते हैं shundo भी get कर सकते हैं तो आपके लिए benefit होगा अगर आप यहाँ पर इसका use करते हैं तो आपके लिए बहुत ज्यादा useful रहेगा इस बार का community day और साथ ही साथ यहाँ पर एक और बात बता दूँ अगर आप यहाँ पर किसी भी pokmon के साथ photo bomb करते हैं तो आपको वहाँ पर just wild में या फिर कहूं तो आपको photo bomb के through Charmander देखने को मिल जाएगा और आपको wild में भी वह मिल जाएगा और वह Charizard को evolve करते हैं इस event में यानि कि आप 11 से 5 के बीच में अगर Charizard evolve करते हैं देन उसके 5 बजे के बाद भी अगर 2 hours तक अगर आप Charmander को Charmeleon में and then उसके बाद Charizard में evolve करते हैं तो आपको यह attack देखने को मिल जाएगा और आप उसका अच्छे से यूज़ कर सकते हैं और यह best है या नहीं वो मैं आपको आगे clear करता हूँ वीडियो में उसके बाद friends यहाँ पर आपके लिए और भी अच्छी चीज़े होंगी आपको फिल्ट रिसर्च में नॉर्मली बहुत जादा आपको यहाँ पर mega energy देखने को मिल जाएगी चार्मेंडर की या फिर काओं तो चारिज़ार की तो आप उसे easily evolve कर सकते हैं mega में अगर आपको mega pokemons बहुत अच्छे लगते हैं और अगर आप गेट करना चाहते हैं तो आप नॉर्मली उसका यूज कर सकते हैं फिल्ड रिसर्च के थो आपको mega energy easy way में मिल जाएगी अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर आपको ticket buy करना चाहिए या नहीं यानि कि friends यहाँ पर 0.99 dollar का जो यह ticket होता है वो आपके लिए valuable है भी या नहीं पर clear कर दूँ आपके comments आते हैं bro हमीशा की bro यहाँ पर मुझे buy करना है या नहीं तो वो मैं आपको clear कर दूँ friends अगर आप इसे buy करते हैं तो आपके लिए valuable तो रहेगा क्योंकि friends यहाँ पर आपको shiny भी मिल सकता है easy way में just उसकी IV भी अच्छी मिल सकती है साथी साथ यहाँ पर आपको special research story मिलती है जिसके थूँ आपको यहाँ पर कुछ और items मिल जाते हैं just यहाँ पर mega energy भी energy भी आप get कर सकते हैं उस research के थूँ तो वो आपके लिए benefit रहेगा लेकिन friends अगर आप spoofer है अगर आप spoofing का use करते हैं मेरी जो आपके लिए recommend रहेगी आप buy ना करें तो आपके लिए ज़्यादा best रहेगा क्योंकि friends यहाँ पर कोई sense नहीं बनता है अगर आप spoofer है तो आपको easily यह सब चीज़े normally मिल जाएंगी जो spoof नहीं करते हैं उनके लिए थोड़ी valuable हो सकती है अगर आप spoofer है तो buy मत करें फिर भी करना चाहें तो आप buy कर सकते हैं and also यहाँ पर मैं बात करता हूँ Chinese की Charmander Charmalion Charizard की so इन में से जो best shiny है वो है friends यहाँ पर Charizard no doubt आप सबका favorite है यहाँ पर मेरा भी बहुत ज़्यादा favorite है Charmander भी मुझे बहुत अच्छा लगता अब मैं बात करता हूँ मेरी तरफ से special tip आपके लिए क्या होगी friends मैंने आपको यहाँ पर यह बताए कि आप कैसे shundo get कर सकते हैं कैसे hundo get कर सकते हैं वो तो एक अलग बात हो गई and also friends यहाँ पर अगर आप trade करते हैं Charmander को और वो अगर lucky होती है तो आपके लिए बहुत ज्यादा benefit होगा क्योंकि वहाँ पर आपको एक IV भी अच्छी मिल जाएगी और अगर किसी Pokemon की IV अच्छी नहीं होती है तो वो आपके लिए थोड़ा सा valuable नहीं होता है और वो एक तरह से मैं कहूं तो waste Pokemon ही होता है उसे आप चाहे तो transfer कर सकते है लेकिन किसी Pokemon की IV अच्छी होती है CP कम होती है तो वो आपके लिए valuable होता है और आप उसका normally use कर सकते हैं कहीं भी PVP में GBL में जहां भी आप उसका use करना चाहें तो आप easy way में win कर सकते हैं battles थोड़ा आपको benefit हो जाता है अगर IV अच्छी होती है तो आप चाहें तो यहां पर trade कर सकते हैं अपने friend के साथ साथ जो छोटी-छोटी चीज़े हैं जो आपको ध्यान रखनी चाहिए आपकी जो item की storage है वो आपको increase कर लेने जस्ट Pokemon की storage है वो आप भी आपको increase कर लीने है क्योंकि Pokemon Go Community Day प्ले करते वक्त आपको कोई और problem ना है आपको बार बार Pokemon को transfer ना करना पड़े यहां पर आपको जो items मिल रहे हैं उनके थूब आपको कोई items यहां पर just delete ना करने पड़े तो आप उन्हें increase कर सकते हैं अगर आपके पास अभी Pokemon है नहीं है तो आप जाकर जो भी वेस्ट Pokemon है उन्हें अभी transfer कर दें तो आपके लिए benefit रहे यहां पर जो आपके लिए special बात थी हो सकता है Community Day पर मैं इस बार या तो Face Game के साथ live आ सकों या फिर आपके लिए Face Game की वीडियो बना सकों Community Day को प्ले करते हुए तो आपके लिए थोड़ी सी enjoyable होगी I hope आपको वह अच्छी भी लगे और also यहां पर friends मैंने आपको लिश्ट शो कर दी है कि best best place कौन से है जहां पर अगर आप Pokemon Go Community Day प्ले करना चाते है तो वह timing आपके लिए रहेगी आप उनके थुरू normally जा सकते है आपको मैंने Sydney भी शो कर रखा है आपको यहां पर मैंने और भी other places है वह भी मैंने आपको शो कर रखे है आपके लिए Japan है आपके लिए यहां पर Paris है और और भी आपके लिए जो favorite place है Pure 39 है आपके लिए America का time है just यहां पर मैंने Zaragoza का भी time यहां पर add किया है तो आपके लिए यहां पर best रहेंगे तो मैं आपको यहां पर clear कर दूँ कि Charmander का जो यह attack है आपके लिए best रहेगा आप इसका use कर सकते हैं PvP battles में GBL में आप इसका use कर सकते हैं लेकिन साथी साथ यहां पर outrease attack है वो भी आप अच्छे से use कर सकते हैं तो आप चाहें तो यहां पर outrease attack का Charizard भी आपके पास होगा तो वो best ही रहेगा नहीं तो आप Dragon Breathe का भी use कर सकते हैं और हां और भी कुछ update होंगी तो मैं आपको इंस्टा पर clear कर दूँगा तो आप वहाँ पर जाकर follow भी कर सकते हैं अगर आपने follow नहीं किया है वी बेक को इंस्टा पर अगर यह वीडियो बहुत ज्यादा अच्छी लगी हो तो please share करना इस वीडियो को कहीं भी आप जहां भी share कर सकते हैं